हेलो दोस्तों तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Assistant Commandant Kaise Bane। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि आजकल की अधिकतर जो युवा हैं वो भारतीय सेनाओं में शामिल होना चाहते हैं। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत की तीनों सेनाओं में जल सेना, थल सेना और वायु सेना है। दोस्तों भारत के जो सहस्त्र जो तीनों सेनाओं हैं उनमें अनेक पद होते हैं, उनमें से एक पद होता है Assistant Commandant का पोस्ट। दोस्तों Assistant Commandant का जो पद होता है वो भारत सरकार के जो गृह मंत्री के अधीन कार्य करता है, यानी कि गृह मंत्री के अंडर में कार्य करते हैं। दोस्तों अगर आप भी एक Assistant Commandant बनना चाहते हैं या फिर आप जानना चाहते हैं कि एक Assistant Commandant कैसे बनते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल्स में Assistant Commandant के बारे में बताने वाले हैं। तो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube channel Career Focus 2.0 में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आप भी एक Assistant Commandant बनना चाहते हैं तो आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए। दोस्तों अगर हम बात करें योग्यता में, तो योग्यता में सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। दोस्तों आपका ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम यानी कि साइंस, कॉमर्स, आर्ट किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने ट्वेल्थ पास कर लिया है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। ट्वेल्थ के साथ साथ आपको किसी भी ग्रेजुएशन भी कंप्लीट करना होगा। दोस्तों आप किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी या फिर कॉलेज से अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो आपकी उम्र होनी चाहिए इसके लिए, वो आपकी उम्र बीस से पच्चीस वर्ष के बीच में होनी चाहिए। यदि आप ओबीसी हैं तो आपको तीन वर्ष और यदि आप S T S C candidate है तो आपको पाँच वर्ष उम्र में छूट यहाँ पर दिया जाता है। अब आइए हम बात कर लेते हैं कि यदि आप एक Assistant Commandant बनना चाहते हैं तो फिजिकल रिक्वायरमेंट यानी कि शारीरिक योग्यता आपके पास क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों अगर हम बात करें शारीरिक योग्यता में तो इसमें सबसे पहले नंबर पे आता है आपकी हाइट। दोस्तों अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। यदि आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। अब इसके बाद आता है दूसरे नंबर पर आपका चेस्ट। दोस्तों अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपका चेस्ट अस्सी से पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता देना चाहते हैं कि जो चेस्ट होता है वो सिर्फ मेल कैंडिडेट के लिए होता है, फीमेल के लिए नहीं होता है। इसके साथ साथ हम बात कर लेते हैं आपका वेट का। यदि आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपका वेट पचास किलो होना चाहिए और यदि आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपका अड़तालीस किलो, यानी कि मिनिमम आपका इतना होना ही चाहिए। इससे कम रहेगा तो आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। दोस्तों इसके बाद आइए हम बात कर लेते हैं पूरी डिटेल्स में, यानी कि ट्वेल्थ से लेके एक Assistant Commandant बनने तक आपको क्या-क्या करना होता है। आइए स्टेप बाय स्टेप हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आप भी एक Assistant Commandant बनना चाहते हैं तो सबसे पहले अपना ट्वेल्थ पास कर लें। दोस्तों आपको ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है। इसके बाद आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होता है। दोस्तों इसके लिए आपको अपना ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना होता है। दोस्तों एडमिशन लेने के बाद आपको उसकी पढ़ाई करनी होती है। इसके बाद आपको ग्रेजुएशन की डिग्री मिल जाती है। दोस्तों जैसे आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री हो जाती है, इसके बाद आप Assistant Commandant के लिए आवेदन कर सकती हैं। दोस्तों आवेदन करने के बाद अगर हम बात करें तो यह एग्ज़ाम जो आवेदन किया जाता है Assistant Commandant का, वो यूपीएससी द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। दोस्तों ये एग्ज़ाम समय समय पर इसकी वैकेंसी आती है तो इसमें आपको आवेदन करना होता है। दोस्तों आवेदन करने के बाद सबसे पहले इसमें आपका एग्ज़ाम कराया जाता है। दोस्तों इसमें सबसे पहला जो पेपर होता है उसमें आपका दो पेपर कराया जाता है। पहला पेपर जो होता है आपका वो ढाई सौ मार्क का होता है, जिसके लिए दो घंटे का समय आपको दिया जाता है। इस जो पेपर होता है ये ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर ये होता है दोस्तों, जिसमें आपको ढाई सौ आपका मार्क का पेपर ये होता है। इसके बाद आपका आता है दूसरा पेपर। दोस्तों दूसरे पेपर में आपको ऐसे लिखना होता है, यानी कि जो दूसरा पेपर होता है वो रिटन एग्जाम होता है, इसमें आपको निबंध लिखना होता है। दोस्तों आप निबंध हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आप लिख सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे, जैसे आप, जैसे आपका हैबिट है या फिर जैसे आप लिखना चाहें आप लिख सकते हैं हिंदी या फिर इंग्लिश में। इसके बाद जैसे आप अपना रिटन एग्जाम को क्लियर कर लेते हैं, इसके बाद आपको आप फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। दोस्तों फिजिकल टेस्ट में सबसे पहले आपका रनिंग कराया जाता है। दोस्तों अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपको 100 मीटर के लिए 16 सेकंड का समय दिया जाता है। यदि आप फीमेल कैंडिडेट है तो आपको 100 मीटर के लिए 18 सेकंड का समय दिया जाता है। दोस्तों इसके बाद आपको काफ़ी और भी फिजिकल आपका टेस्ट वहाँ पे कराया जाता है। दोस्तों फिजिकल टेस्ट को क्लियर करने के बाद आपको मेडिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। दोस्तों मेडिकल में आपकी आँखें, आपके कान, आपके ब्लड ग्रुप और बाकी पूरी बॉडी के अच्छे से वहाँ पे चेकअप किया जाता है। इसके बाद आपको मेडिकल टेस्ट को क्लियर करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, जिसमें आपको टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, आधार कार्ड और जो भी वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं आपको सबमिट करना होता है। दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आप एक Assistant Commandant बन जाते हैं। अब आइए हम बात कर लेते हैं जो काफ़ी सारे स्टूडेंट जानना चाहते हैं कि एक Assistant Commandant की स्टार्टिंग सैलरी कितनी होती है। दोस्तों अगर हम बात करें इनकी स्टार्टिंग सैलरी तो इनकी स्टार्टिंग सैलरी चालीस से साठ हज़ार रुपये इनकी स्टार्टिंग सैलरी होती है। इसके अलावा इन्हें गवर्नमेंट द्वारा काफ़ी सारे भत्ते भी दिए जाते हैं। इसके साथ साथ जैसे जैसे इनका एक्सपीरियंस बढ़ता है इनकी सैलरी भी बढ़ती रहती है। तो दोस्तों ये थी जानकारी कि एक Assistant Commandant कैसे बने। I hope आप समझ गए होंगे कि Assistant Commandant क्या होते हैं, इनके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, फिजिकल रिक्वायरमेंट यानी कि शारीरिक योग्यता कितनी होनी चाहिए, हाइट चेस्ट कितना होना चाहिए। इसके साथ साथ हमने हमको ये भी बता दिया कि इसमें कौन सा एग्जाम देना होता है, इसमें आपको रनिंग कितना करना होता है और एक Assistant Commandant का सैलरी कितनी होती है, सबके बारे में पूरी डिटेल्स में हमने वीडियो में बात कर ली है। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसे ही नॉलेजर वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।